हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल और कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ कि आप सभी काफी अच्छे होंगे अभी टाइम होरा मॉर्निंग का मैंने ले लिया शावर आप देख सकते हैं मैंने हेर वाश भी किये थे क्योंकि आज है संडे और मैंने नाइट में ज अब बने के लिए अच्छा नहीं लगता है लेकिन हैल्थ के लिए अच्छा होता है तो कभी-कभी खा लेती हूं अभी हम लोग खा लेंगे और फिर में बनाऊंगी खाना देखते हैं आज का क्या रूटीन रहता है और हां उससे पहले मैं आप लोगों से यह बोलना चाहत हु आप लोगे काफी कमेंट आते थी कि आप जो है हमें इन्ष्टा आइडी दी जिए पनी अपनी आईटी दीजिए हम आपसे बात करना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए यही मैंने जो है अपना इंस्टा एकाउंट उपन कर लिया है। वस इडी को मैं आपर स्कीन पर मैंशन कर दूँगी आप लोग मुझे इस्टागराम पर भी फॉलो कर सकते हैं। किर्व आप लोगों से कनेक्ट होने के लिए ही मैंने इंस्टागराम अडी बनाई है। से बोलना था मुझे याद से यह आप लोगों से बोलना था क्योंकि आप लोगों के लिए ही यह मैंने किया है और आज जो है शायद मेरी ननन भी आएंगी और उनकी बेटी आएगी कल मेरी बात हुई थी कॉल पर तो आज संडे और सभी लोग फ्री रहते हैं तो बोल रही थ सब्सक्राइब करना है हम जो आउट ऑफ गौल जा रहा है कहां जा रहा है वो तो भी नहीं बताऊंगी आप लोग बताइए कमेंट करके कहां जा सकती हूं तो बस उसकी भी तैयारी मुझे करनी है और नाइट में हम लोगों की ट्रेन है व्लोग में आगे बढ़ने से पहल किचिन में तो मैंने सब्जी बना ली है आज मैंने बनाई है कद्दू की सब्जी घटी मीटी वाली आप लोगों के साथ रैस्पी शेयर कर चुकी हूं इसलिए मैंने नहीं दिखाया तो बस सब्जी बन चुकी थी तो इसमें हारा धनिया वगरे डाल कर मैंने ढखके रख और आटा भी घूल लिया तो यहां पर मैं चपाती सेक रही हूं तो जादा नहीं बनानी है सिर्फ चार चपाती सेकूंगी क्योंकि इनके लंच में मुझे पैक करके रखना है और बाल गीले थे तो इसलिए मैं क्लच किये हुए हूं क्योंकि खाना बना रही हूं तो अभी अभी ऐस टाम पर उपन नहीं करूंगे और घचन का पूरा काम नहीं होगा तब तक उपन नहीं करूंगी तो यह दो रहें ग इस बust truly रहेंगे चांज छेन आप जोए में इनको उठा लेती हूं फोर्ट कि इत ना साफ लग रहा है ग्रीन ग्रीन में कितना सुन्दर लग रहा है मैं तो यहां कपड़ उठाने आई थी क्योंकि मौसम हो गया है बादल देखिए बारिश वाले हो गया है तो इनको मैं उठा लेती हूँ वरना यह जितने सूखें उतने भी गीले हो जाएंगे मैं फिर से आगई हूँ किचिन में और जो लंज और ब्रेकफास्ट के बरतन थे उन्हीं को मैं यहाँ पर साफ कर रही हूँ क्योंकि यह मैंने साफ नहीं किये थे और बाल फिर मैंने सुचा कि जब ये बरतन वगरे कर लूँ उसके बाद ही खोलूँगी क्योंकि अभी तो गी लई है और मैं बरतन क्लीन कर रही थी उसे टाइम जो एना बैल बजी तो देख लीजिए कौन आया है यहां पर यह आ चुकी है दीदी और साथ में यह आई है मेरी भांजी मुस्कान हाई कर दो सभी को कि काफी लोग पूच भी रहते कि आपकी सिष्टर लोग की फैमिली कैसी है क्या है तो आप लोग देख लीजिए आज आपको मिलवा भी दिया है सभी लोग बढ़िया है मसते हैं और आयो गए आज मैं जो है बरतन क्लीन कर रही थी और उसी टाइम यह लोग आ गए थे तो फिर मैंने फटा फट से जो ना बरतन क्लीन की उसके आगे मैंने वीडियो शूट नहीं की फिर उसके बाद पानी वगएर दिया इन लोगों को और अभी बैट गए हैं हम लोग बाते कर रहे हैं से आना तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है और बस मेरी और मुस्कान की तो बहुत ज़्यादा पड़ती हम कहने को मामी भान जी है रिस्ते में लेकिन हम रहते हैं बिल्कुल फ्रेंड्स की तरह हैं तो मैं दीदी से भी इतनी ओपनली बात नहीं कर पाती हूं मैं सार जैसे कि मैं बना रही हूं तो मुस्कान हमीसा मेरे साथ किचिन में ही रहेगी अगर मेरे पास होगी ना तो किचिन में ही रहेगी मेरे साथ तो बस मैं सिंपल तर ऐसे ही बना रही हूं जैसे कि मैं बनाती हूं तो कड़ाई में मैंने ओइल डाल दिया तो उसके बाद इसमें डाल दीती सरसों और कटी हूई प्याज हरी मिर साथ में हापर कुछ करी पत्ते डाल रही हूं मैं और बस उसको चला दूँगी उसके पर मैं जो है ना इसमें जो इप्पी मसाला आता है वो कट करके डाल दूँगी पानी यहां पर बॉइल हो गया है तो इसमें अब मैं डाल दूँगी नूडल्स और साथी साथ मैंने चाय को भी बनने के लिए रखती आता तो मैं इलाइची और अद्रक बाली चाय बना रही हूँ उसमें मैंने एलाइची भी डाली है साथ मैं दौफ़ी डाला टो बस भो भी अच्छी से बॉइल हो रही है और यहां पर आप देख सकते हैं यहां जो फिंगर वगारे है और यहां पर मुस्कान जो फिंगर वगडरे है पापड है राइस पापड उनको फ्राई कर र यह जाए कैसे कह सकते हैं यह कोई आज आधा है मैं आपको यह खाना आए क्या था क्या था इसकी पनाती है चाय पीने रख तो बस यह थी उसकी बाते हैं हमेसा जो इसकी वात ऐसे ही चलती रहती है और यहां पर भी नुडल्स और चाय बन चुकी थी तो मुस्कान उसी को छान रही है और बस यहां पर मैं पताने किसी काम के लिए गई थी और फिर मैं आ गई तो वह रखने लगी यहां पर तयार है चिप्स और पापड साथ में है गर्म गरम चाय दीदी को दे दिया था इसलिए दो कफ हैं यहां पर और यह हैं यपी नूडल्स तो आप लोग भी आ जाईए हमारे साथ खाने के लिए तो यहां पर मैं मुस्कान को अपनी प्लेट मैं से और निकाल कर दे रही थी क्योंकि मुझे जादा नहीं खाना था मैंने दल्या खा लिया था तो जादा मन नहीं था मेरा खाने का और इन लोगों स बना दी थी तो बस खाते हुए साथ हमारे यहां पर बाते चल रही हैं और बैठे तो यह लोग काफी टाइम तक थी लेकिन वीडियो मैं थोड़ी शूट की थी थोड़ी शेयर की है आपनों के साथ तो आप लोग बताएए का आपनों को इन से मिलकर कैसा लगा और फिर इनके जाने के बाद मैंने कुछ वीडियो शूट नहीं किया आगे क्योंकि मेरा जुस्ता रहना वो इतना जादा दर्द होने लगा था कि मेरा फिर मनी नहीं हुआ कैमरा उठाने का और मुझे जाने की जो तैयारी करनी थी जो पैकिंग करनी थी जो भी रखना था वो मैंने नाइट में किया था मैंसे मैं सोच रही थी कि आगे ब्लोग को continue करूंगी लेकिन सर में इतना दर्था कि मैं नहीं कर पाई तो चलिए फिर इस ब्लोग को भी मैं यहीं पर end करती हूँ और अगर आप लोग को आज का यह ब्लोग पसंद आया हो गाना भी बहुत अच्छा गाती है तो आप लोग प्लीज कमेंट करके इनसे जरूर बोलिए कि एक अच्छा सा सौंग सुना है बताएए आपको कैसा लगा हमारा यहां आना मामी के हां आके और इतना सब कुछ खाना अगर पसंद आया हो तो फ्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे सब्सक्राइब कर दीजे मिलते हैं नेक्स वीडियो में